जय हिंद, नमस्कार, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का BPSC Maker के एक और एपिसोड में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में 9 दिसंबर 2023 से संबंधित current affairs के जितने भी प्रश्न बनेंगे, जिसमें बिहार राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय तीनों घटनाओं का संग्रह होगा, वो तमाम जानकारी आपको हमेशा की तरह यहाँ पर विस्तार पूर्वक दिया जाएगा। बस सेशन के साथ आप लोग बने रहें और कोशिश करें कि डेली बेसिस पर आप इस क्लास को फॉलो करें। एक समय तय शेड्यूल कर लीजिए जिस समय में आपको इस क्लास को देखना है। आधा घंटा अगर आप हमें समय देंगे तो निश्चित तौर पर हम आपकी प्रिपरेशन को उत्कृष्ट लेवल पे ले जाएंगे। ठीक है, पहले आप इस वीडियो को देख लीजिए, अगर आपको लगे कि यहाँ से आपकी हेल्प हो सकती है तो निश्चित तौर पर आप हमें रेगुलर बेसिस पे जरूर फॉलो कीजिएगा। चलिए सेशन की शुरुआत करते हैं पिछले वीडियो के प्रश्न से, जो प्रश्न हमने आपसे पिछले वीडियो में पूछा था। यह प्रश्न था कि हाल ही में जारी राष्ट्रीय अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो यानी कि एनसीआरबी अर्थात नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो की एक रिपोर्ट के अनुसार दहेज के लिए महिलाओं की हत्या के मामले में बिहार का कौन सा स्थान है। देखिए, एनसीआरबी की जो रिपोर्ट आई है इसको लेकर बहुत सारे प्रश्न, बहुत सारी जानकारी हमने आपको रिसेंटली दिया है, तो वो सारी चीजें तो आपको ध्यान रखना ही है। फिलहाल यहाँ पर इस प्रश्न की हम बात करें तो दहेज के लिए महिलाओं की हत्या के मामले में दूसरे स्थान पर है अपना बिहार, ये यहाँ से ध्यान रखेगा। जबकि वहीं पर हम पहले स्थान की बात करें तो पहले स्थान पर है उत्तर प्रदेश, जो पड़ोसी राज्य उत्तर प्रदेश है वो इस मामले में पहले स्थान पर है। तो कोशिश करना है आपको कि जो भी प्रश्न आप लोगों से पूछे जाते हैं आप लोग से कमेंट बॉक्स में लिखें और सारी जानकारी विस्तार पूर्वक लिखें। चलिए सेशन की शुरुआत करते हैं आज के इस वीडियो के पहले प्रश्न से। हमारा यहाँ पर पहला प्रश्न है कि हाल ही में 4 से 7 दिसंबर 2023 तक बिहार के किस जिले में मंजूषा महोत्सव का आयोजन किया गया है। ये मंजूषा महोत्सव का आयोजन जो अभी हाल ही में हुआ है 4 से 7 दिसंबर 2023 तक, पूछा गया कि कहां पर यह बिहार में आयोजित हुआ है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर है बिहार के भागलपुर जिले में अभी हाल ही में इसका आयोजन किया गया। इनसे संबंधित तथ्यों की अगर हम बात करें तो आपको कुल मिलाकर यह ध्यान रखना है कि हाल ही में भागलपुर में अंग प्रदेश की जो लोक संस्कृति है मंजूषा कला, तो इसको लेकर जिला प्रशासन और कला संस्कृति व युवा विभाग बिहार सरकार की ओर से 4 दिवसीय मंजूषा महोत्सव का आयोजन किया गया। अब इसका महोत्सव जो होता है या फिर जो आयोजित होता है ये महोत्सव, इसका उद्देश्य क्या है, देखिए ये भी हम लोग जानेंगे, लेकिन उससे पहले आयोजन की बात करें तो 4 से 7 दिसंबर 2023 तक ये आयोजित हुआ। अगर हम आयोजन स्थल की बात करें तो भागलपुर में सेंटेस कंपाउंड मैदान में ये आयोजित अभी हाल ही में हुआ है। ये इसका आयोजन तिथि है। इसके उद्देश्य की हम बात करें तो इस महोत्सव का उद्देश्य स्थानीय कलाकारों को बढ़ावा देना है, जिसको लेकर यहाँ पर ये आयोजित अभी हाल ही में हुआ है। तो ये सारी चीजें मंजूषा कला से फिलहाल या फिर मंजूषा महोत्सव से ये संबंधित है, ये ध्यान रखना आपको। अब यहाँ पर जो हम अंग प्रदेश एक शब्द यहाँ पर प्रयोग में लिए हैं, तो इसको लेकर आपको जानकारी दे दूं, अंग जो है ये प्राचीन भारत के 16 महाजनपदों में से एक था। पहले यहाँ पर इस पॉइंट को आप लोग ध्यान से देखिए, उसके बाद हम आपको इस बारे में बताएंगे। तो जो अंग जो है ये प्राचीन भारत के 16 महाजनपद में से एक था। इसका सर्वप्रथम जो उल्लेख हुआ है ये अथर्ववेद में सर्वप्रथम उल्लेख किया, यहीं से इसका उल्लेख मिलता है। अच्छा, भारत में अगर हम बात करें तो महाभारत जो एक ग्रंथ है, तो महाभारत के साक्ष्यों के अनुसार आधुनिक बलिया जो उत्तर प्रदेश का क्षेत्र है यही अंग क्षेत्र है। ये यहाँ पर आपको ध्यान रखना है। अंग यहाँ पर हम बात कर रहे हैं महाजनपद की, ठीक है। अब यहाँ पर आपको एक चीज ये भी समझना है, कंफ्यूजन का आप लोग शिकार होते हैं। दरअसल अंग प्रदेश और अंग महाजनपद ये दोनों अलग-अलग क्षेत्र हैं। अंग जनपद की बात करें तो आपको ध्यान रखना, अंग जनपद जो है ये उत्तर प्रदेश का क्षेत्र में आता है, जबकि अंग देश या फिर अंग प्रदेश जो है ये बिहार के भागलपुर और मुंगेर जिला का क्षेत्र को कहा जाता है। I hope कि आप यहाँ पर इसे अच्छी तरीके से समझ चुके हैं। अच्छा, महाजनपद के बारे में अगर हम बात करें तो महाजनपद के बारे में आपको हमने कई बार बतलाया है। हालांकि आप लोगों ने भी प्राचीन भारतीय इतिहास के अंतर्गत पढ़ा होगा कि जो बौद्ध धर्म है, अंगुत्तर निकाय और जैन धर्म भगवती सूत्र, ये दो ऐसी पुस्तक हैं, ये ऐसी ग्रंथ है दो, जिसमें सर्वप्रथम भारत के क्षेत्र में या फिर प्राचीन भारत के अंतर्गत 16 महाजनपदों की जानकारी का विवरण इसमें दिया गया है। तो ये यहाँ पर आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो ये सारी चीजें एग्जाम में आपसे पूछे भी जा सकते हैं। अच्छा, यहाँ पर देखिए हम जो मंजूषा महोत्सव की बात कर रहे हैं तो ऐसे में एक जानकारी आपको दे दूं, रिसेंटली जो बिहार में जो महोत्सव आयोजित हुए हैं, हमें लगता है कि यहाँ से आपके एग्जाम में प्रश्न पूछे जा सकते हैं। ये कुछ ऐसे महोत्सव हैं जो कि खबरों में रहे हैं, तो यहाँ से प्रश्न बनना स्वाभाविक है। जैसे कि अभी हाल ही में आम महोत्सव राजकीय स्तर पर आयोजित हुआ ज्ञान भवन पटना में, जो कि 16 से 18 जून 2023 तक ये आयोजित हुआ। अच्छा, अगर आपसे पूछा जाए कि भारत सरकार की तरफ से आम महोत्सव आमरस का आयोजन कहां पर किया गया था, तो मास्को में किया गया था। ये भी आप ध्यान रखें, इसी सीरीज में हमने आपको बतलाया था। अब यहाँ पर हमारा अगला है सूफी महोत्सव, जो कि सूफी महोत्सव के बारे में ध्यान रखेंगे, पटना जिले के मंदिर शरीफ में 12 जून 2023 को आयोजित हुआ है। बाजरा महोत्सव की बात करें तो भोजपुर में ये दो दिवसीय बाजरा महोत्सव 28 फरवरी से 1 मार्च 2023 तक ये आयोजित हुआ है। अच्छा, बाजरा महोत्सव रिसेंटली पटना में भी आयोजित हुआ था। हमारे यहाँ पर अगला पॉइंट है थावे फेस्टिवल या फिर थावे महोत्सव, जो कि गोपालगंज में पर्यटन विभाग, कला और संस्कृति विभाग द्वारा 15 और 16 अप्रैल ये दो दिवसीय आयोजन था, जो कि आपको ध्यान रखना है। गोपालगंज में अभी हाल ही में ये आयोजित हुआ था। मोस्ट इंपॉर्टेंट है पक्षी महोत्सव कलरव, जो कि जमुई के नागी नकटी पक्षी अभ्यारण्य में 15 से 17 जनवरी 2021 तक आयोजित हुआ है। अच्छा, यहाँ पर आपको ये ध्यान रखना है, ये पक्षी महोत्सव कलरव जो है ये इसका उद्घाटन संस्करण है, जिसका उद्घाटन बिहार के मुख्यमंत्री जो 22वें मुख्यमंत्री हैं नीतीश कुमार, इनके द्वारा किया गया था। ये पक्षी महोत्सव कलरव अभी एक ही आयोजित हुआ है, दूसरा जो प्रस्तावित है ये भागलपुर में प्रस्तावित है, यहीं पर ये आयोजित होगा। अगला हमारा यहाँ पर है किन्नर महोत्सव। किन्नर महोत्सव अभी हाल ही में 14 जुलाई 2023 को पटना के प्रेमचंद रंगशाला में आयोजित किया गया। अच्छा, 14 जुलाई 2023 वही तिथि है जिस तिथि को चंद्रयान 3 की लॉन्चिंग हुई थी।
और चंद्रयान थ्री की बात करें तो चंद्रयान थ्री चंद्रमा के सतह पर कब सॉफ्ट लैंडिंग किया, तो आपको ये भी ध्यान रखना 23 अगस्त 2023 को। ये तमाम चीजें एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, सभी को आप लोग यहाँ पर ध्यान रखेंगे। आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। फिलहाल यहाँ पर हम आ चुके हैं दूसरे प्रश्न पे। ये प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस ट्रांसजेंडर को भारत में पहली बार किसी यूनिवर्सिटी या फिर यूं कहें पटना यूनिवर्सिटी सीनेट का सदस्य मनोनीत किया गया। ये पहली बार ऐसा भारत के किसी यूनिवर्सिटी में हुआ है, किसी ट्रांसजेंडर को इतनी बड़ी कह सकते हैं जिम्मेदारी दी गई है। तो इसका राइट आंसर होगा विकल्प नंबर यहाँ पर ए, यानी कि रेशमा प्रसाद। अब आपको यहाँ पर इसके बारे में विस्तार से बता दूं, इसके बारे में जो चीजें लिखी गई है कि हाल ही में बिहार के राज्यपाल सह कुलाधिपति राजेंद्र विश्वनाथ अर्लेकर ने पटना की ट्रांसजेंडर रेशमा प्रसाद को अगले तीन साल के लिए बिहार के सबसे प्रतिष्ठित पटना विश्वविद्यालय के सीनेट का सदस्य मनोनीत किया गया है। इनका नाम है रेशमा प्रसाद, जो कि मूल रूप से राजधानी पटना की रहने वाली है। अगले तीन साल के लिए वो पटना विश्वविद्यालय के सीनेट के सदस्य के रूप में मनोनीत किए गए हैं राज्यपाल राजेंद्र विश्वनाथ अर्लेकर के द्वारा। अच्छा, राजेंद्र विश्वनाथ अर्लेकर जो रहने वाले हैं ये गोवा के मूल निवासी हैं और फागू चौहान के स्थान पर बिहार के मौजूदा राज्यपाल हैं। अच्छा, इसके बारे में यहाँ पे लिखा गया यह देश में पहली बार है जब किसी ट्रांसजेंडर को यूनिवर्सिटी में सीनेट सदस्य बनाया गया है। तो इस लिहाज से ये पॉइंट आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है। कुछ और पॉइंट की बात करें तो रिसेंटली जो बिहार में जाति आधारित जनगणना का कार्य संपन्न हुआ था, जो डेटा अभी निकलकर सामने आई, इस डेटा के आधार पर, इस आंकड़ों के आधार पर अगर हम बात करें तो बिहार में ट्रांसजेंडरों की कुल संख्या 825 है। हालांकि इस ये जो यहाँ पर आप आंकड़े देख रहे हैं इसमें कितनी सच्चाई है वो तो एक अलग विषय है, लेकिन जो आधिकारिक तौर पर जो डेटा जारी हुआ इसके आधार पर बिहार में ट्रांसजेंडरों की संख्या महज 825 ही बतलाई गई है। तो हमें आधिकारिक डेटा ही ध्यान रखना है। कई वेबसाइट पर आपको बहुत दिखेंगे, लेकिन जो ऑफिशियल डेटा है, ऑफिशियल आंकड़े हैं, वो ही हमें याद रखना है, वही हमें एग्जाम में भी लिखना है। अब यहाँ पर हम ट्रांसजेंडर के बारे में कुछ और पॉइंट में बात करें तो अगला पॉइंट यहाँ पर एक्स्ट्रा फैक्ट है कि हाल ही में डेनियल मेकगा है, ये जानकारी हमने आपको दिया था, जो अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट खेलने वाली कनाडा की पहली ट्रांसजेंडर बनी है। तो ये खबरों में था, ये ध्यान रखिएगा। एक और है मोनिका दास से संबंधित कि हाल ही में चुनाव आयोग ने ट्रांसजेंडरों को लोकतंत्र में सहभागिता बढ़ाने के उद्देश्य से मोनिका दास को बिहार का चुनाव स्टेट आइकन बनाया है। तो ये ट्रांसजेंडर से संबंधित कुछ जानकारी थी जो कि आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। अब यहाँ पर हमने जानकारी दिया था कि अभी हाल ही में 14 जुलाई 2023 को पटना के प्रेमचंद रंगशाला में किन्नर महोत्सव या फिर यूं कहें ट्रांसजेंडर फेस्टिवल आयोजित किया गया था। तो ये चीजें भी यहाँ पर आपको ध्यान रखना है। चलिए अब यहाँ पर हम आगे बढ़ेंगे। ये हमारा तीसरा प्रश्न है कि हाल ही में किस महान फुटबॉलर को Times athlete of the year 2023 नामित किया गया है। काफी इंपॉर्टेंट है। इसका राइट आंसर होगा विकल्प नंबर सी यानी कि लियोनेल मेसी।
अब यहाँ पर इसके बारे में बता दूं, सबसे पहले तो ये ध्यान रखिए लियोनेल मेसी जो है अर्जेंटीना फुटबॉल टीम के कप्तान है। यहाँ से कई सारे प्रश्न आपके एग्जाम में बने हैं, वो भी हम आपको बतलाएंगे। फिलहाल कुछ पॉइंट को देख लेते हैं। यहाँ पर लिखा गया है हाल ही में अर्जेंटीना के फुटबॉलर जो कि महान फुटबॉलर व कप्तान अर्जेंटीना टीम के लियोनेल मेसी को Times athlete of the year 2023 से नामित किया गया है और यह सम्मान पाने वाले वे पहले फुटबॉलर हैं। इंपॉर्टेंट है। अगला पॉइंट यहाँ पर हमारा है कि फुटबॉल की जो सर्वोच्च संस्था यह है फीफा, और इस वर्ष, इस वर्ष नहीं बल्कि 2022 में पिछले वर्ष फीफा विश्व कप की मेजबानी जो है ये कतर द्वारा किया गया था। ठीक है, कतर द्वारा इसकी मेजबानी किया गया था और इसका खिताबी मुकाबला जो था ये अर्जेंटीना और फ्रांस के बीच खेला गया, यानी कि जो फाइनल मुकाबला था फीफा विश्व कप 2022 का, ये फाइनल मुकाबला अर्जेंटीना और फ्रांस के बीच खेला गया और लियोनेल मेसी की कप्तानी में 36 साल के बाद अर्जेंटीना तीसरी बार चैंपियन बना था। इससे पहले अर्जेंटीना 1978 में और फिर 1986 में कहता है फीफा विश्व कप का खिताब अपने नाम किया था। तो कुल मिला के 2022 में ये तीसरी बार था जब अर्जेंटीना ने इस खिताब को 36 वर्षों के बाद अपने नाम किया था। और कप्तान कौन थे? तो लियोनेल मेसी। अब यहाँ पर देखिए कुछ पॉइंट हमने और भी लियोनेल मेसी से संबंधित लिखा है कि इस वर्ल्ड कप में यानी कि जो फीफा विश्व कप 2022 की हम बात कर रहे हैं तो इसमें शानदार प्रदर्शन के लिए अक्टूबर 2023 में उन्हें बैलन डी और पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। तो ये भी काफी इंपॉर्टेंट है। अच्छा, ये आपको इसलिए भी याद रखना है क्योंकि आपको बता दूं कि वह सबसे ज्यादा 8 बार यह अवार्ड पाने वाले एकलौते खिलाड़ी हैं। इससे पहले पहली बार 2009 में और फिर उसका 2010, 11, 12, 15, 19 और 21 में भी बैलन डी और पुरस्कार प्राप्त कर चुके हैं। तो यह सम्मान पाने वाले या फिर यह अवार्ड पाने वाले दुनिया के एकमात्र ऐसे मतलब खिलाड़ी हैं जो कि सर्वाधिक बार, मतलब कह सकते हैं आठ बार, आठ बार इस खिताब को उन्होंने अपने नाम किया है। तो ये चीजें ध्यान रखिए। अच्छा, रिसेंटली जो बीपीएससी टीचर वाला एग्जाम संपन्न हुआ है जो 7 दिसंबर को अभी आयोजित हुआ, वहां पर एक प्रश्न आपसे पूछा गया था यहीं से, वो भी हम लोग देखेंगे। जैसे कि हम फीफा विश्व कप की बात कर रहे हैं, ये पुरुष कैटेगरी वाला श्रेणी 1 प्रतियोगिता है और इसमें जो जानकारी हमने आपको दिया वही अर्जेंटीना से संबंधित है। ये तमाम चीजें फिलहाल यहाँ से आपको ध्यान रखना है कि फ्रांस और अर्जेंटीना के बीच एक खेला गया और अर्जेंटीना विजय बना 36 साल बाद, और ये तमाम चीजें यहाँ पर लिखी गई हैं। अच्छा, यहाँ पर जो आपके एग्जाम में प्रश्न पूछे गए थे बीपीएससी टीचर वाले एग्जाम में, ये फीफा महिला विश्व कप से पूछा गया था। ये पूछा गया था खिताबी मुकाबला किस देश ने अपने नाम किया है। तो आपको बता दूं कि 20 जुलाई से 20 अगस्त 2023 तक ये फीफा महिला विश्व कप का आयोजन किया गया था। ये नौवां संस्करण था जो कि आपको ध्यान रखना है। इसका मेजबान देश था ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड, संयुक्त तौर पर इसकी मेजबानी किया गया और इसका विजेता बना था स्पेन। ये पहली बार स्पेन ने इस खिताब को अपने नाम किया, किसे हराकर? तो इंग्लैंड को हराकर। यही प्रश्न आपके एग्जाम में पूछा गया है जो 7 दिसंबर को एग्जाम हुआ था आयोजित। प्रश्न पूछा गया था कि फीफा महिला विश्व कप 2023 का खिताब किसने अपने नाम किया है? तो स्पेन ने अपने नाम किया है। अच्छा, यहाँ से कुछ चीजें और भी आपको ध्यान रखना, आगे आने वाले समय में पूछे जा सकते हैं।
गोल्डन बूट जो अवार्ड मिलता है ये सर्वाधिक गोल के लिए दिया जाता है और ये जापान के हिताना या फिर हिनाता मिया यावा मियाजावा को दिया गया पाँच गोल के लिए, जबकि गोल्डन बॉल जो सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी को दिया जाता है एताना बोनाटी को, जो कि स्पेन के, उन्हें दिया गया। गोल्डन ग्लव पुरस्कार सर्वश्रेष्ठ गोलकीपर को दिया जाता है मेरी अप्स को दिया गया, जो कि इंग्लैंड की है। तो फीफा महिला विश्व कप 2023 से संबंधित ये सारी जानकारी फिलहाल आपको ध्यान रखना है। आगे हम यहाँ पर बात करेंगे अंडर 20 फीफा विश्व कप 2023 के बारे में। तो अंडर 20 के बारे में भी हमने कई बार आपको जानकारी दी, ये तमाम चीज़ें हमने आपको बतलाया है। रेगुलर बेसिस पर आपको ये तमाम चीज़ें ध्यान रखना है, रिवीजन देना है, पढ़ना है, तभी जाके आपको एग्जाम में सफलता मिलेगा। नहीं तो फिर वही होगा कि और स्टूडेंट की तरह जो बिल्कुल नहीं पढ़ते हैं, एग्जाम के दो दिन पहले पढ़ने बैठते हैं और उन्हें लगता है कि हमने बहुत पढ़ लिया और एग्जाम में हमने पढ़ा जो वो पूछा ही नहीं गया, तो इसमें सर की ही गलती है। एक्चुअली में ऐसा नहीं है, जो भी current affairs की घटनाएं होती है उस पर हमारी पैनी नज़र होती है और हम आपको उत्कृष्ट लेवल का current affairs देते हैं। हमारा ये प्रयास रहता है कि चीज़ें आपको बेहतर मिले और हम आपसे यह अपेक्षा करते हैं कि आप लोग भी उस चीज़ को बेहतर तरीके से प्रिपेयर करें, बेहतर तरीके से याद करें, बेहतर तरीके से उसको अपने दिमाग में सेट करें, तभी जाके एग्जाम हॉल में आप उसे अच्छी तरीके से एक्सप्रेस कर पाएंगे। ठीक है, अन्यथा ऐसा होगा कि समय के मारा मारे में आप जो आंसर जान भी रहे हैं वो भी वहां पर गलत करके आ जाएंगे। तो बस यही ध्यान रखिए, जो भी आगामी आयोजित होने वाली प्रतियोगिता परीक्षाएं हैं तो उसको ध्यान में रखते हुए आपको एग्जाम से पहले, एग्जाम से बहुत पहले एक्चुअली में जो भी मतलब किसी भी एग्जाम के दृष्टिकोण से हम बात करें, खास करके बिहार में, तो तकरीबन हमने देखा कि 12 से 15 माह के current affairs समानता पूछे जाते हैं। तो बस वही आपको पढ़ना है और बेहतर तरीके से पढ़ना है, तभी जाके आपका सिलेक्शन हो पाएगा। अच्छा, current affairs में एक खास बात यह भी है कि अगर 40 प्रश्न आपके BPSC EXAM में पूछे जा रहे हैं, एक उदाहरण के तौर पर हम आपको दे रहे हैं, तो आप में वो क्षमता है कि 40 में 40 प्रश्न को भी आप अच्छी तरीके से मतलब 100% हल करके आएंगे, ये क्षमता इसमें है। तो तैयारी अगर आप बेहतर करेंगे तो 70वीं BPSC EXAM में भी आपको यहाँ से बहुत अच्छी तरीके से हेल्प मिलेगा। अच्छा, यहाँ पर फुटबॉल के बारे में ही सैफ प्रतियोगिता के बारे में लिखा गया, आप लोग चाहें तो इसे भी देख सकते हैं, क्योंकि अभी हाल ही में भारत की जो अंडर 16 फुटबॉल टीम है, इन्होंने बांग्लादेश को हराकर इस खिताब को अपने नाम किया है पांचवीं बार, तो ये भी आप ध्यान रखेंगे। चलिए अब यहाँ पर हम आगे बढ़ेंगे, कुछ प्रमुख प्रतियोगिताओं के शुभंकर के बारे में चीज़ों को हम लोग देख लेते हैं। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जैसे कि एशियाई चैंपियंस ट्रॉफी जो कि अभी हाल ही में चेन्नई में आयोजित हुआ, इसका जो शुभंकर था ये था बोम्मन। यूरोपीय चैंपियनशिप यानी कि जिसे हम लोग यूरो 24 नाम से भी जानते हैं, जो 2024 में आयोजित होना है, इसका शुभंकर टेडी बियर। सैंतीसवां राष्ट्रीय खेल जो अभी हाल ही में गोवा में संपन्न हुआ, इसका शुभंकर मोगा। बाईसवां राष्ट्रमंडल खेल यानी कॉमनवेल्थ गेम्स जो कि बर्मिंघम ब्रिटेन में आयोजित हुआ 2022 में, इसका जो शुभंकर था यह था पैरी द बुल। अगला है राजीव गांधी ग्रामीण ओलंपिक जो राजस्थान से संबंधित है, इसका शुभंकर शेरू। एशियाई एथलेटिक्स चैंपियनशिप 2023 जो थाईलैंड में आयोजित हुआ, इसका शुभंकर लॉर्ड हनुमान। पेरिस ओलंपिक 2024 इसका शुभंकर रखा गया ओलंपिक फ्रीज। तो ये तमाम चीजें यहाँ से ध्यान रखिए। अब यहाँ पर हम आपको लेकर चलते हैं सैंतीसवें राष्ट्रीय खेलों के बारे में कुछ जानकारी वो यहाँ पर आपको दे दें।
ठीक है, सैंतीसवें राष्ट्रीय खेलों के बारे में हमने आपको बतलाया था बिहार के संदर्भ में कि सैंतीसवें राष्ट्रीय खेलों में बिहार ने शानदार प्रदर्शन करते हुए तीन रजत और पांच कांस्य पदक अपने नाम किया है, तीन सिल्वर और पांच ब्रॉन्ज। हालांकि बिहार ने यहाँ पर कोई भी स्वर्ण पदक अर्थात गोल्ड मेडल अपने नाम नहीं किया। इस तीन रजत और पांच कांस्य पदक की बात करें तो कुल आठ पदक के साथ पदक तालिका में बिहार तीसवें स्थान पर रहा। अच्छा, एक चीज आपको यह भी समझना है कि इसका जो पिछला संस्करण था, जो छत्तीसवां राष्ट्रीय खेल था, जो कि गोवा में, गोवा नहीं बल्कि गुजरात के छह शहरों में आयोजित हुआ था, यहाँ पर बिहार ने केवल दो पदक ही अपने नाम किया था और दोनों के दोनों जो पदक थे वो कांस्य पदक थे। और पदक तालिका में सिक्किम से एक स्थान पहले, सिक्किम तो सबसे अंतिम स्थान पर था एक कांस्य पदक के साथ, लेकिन उससे एक स्थान पहले यानी कि सेकेंड लास्ट टीम था बिहार। बिहार की जो मतलब स्थिति थी पदक तालिका में उतनी बेहतर नहीं थी। ये पहली बार है जब बिहार ने इतना अच्छा प्रदर्शन किया है राष्ट्रीय खेलों में। ये इसका सैंतीसवां संस्करण था, गोवा में आयोजित हुआ, इसका शुभंकर था मोगा। हालांकि इसके बारे में विस्तृत जानकारी हम आपको दे चुके हैं, फिलहाल इसे स्किप करते हुए हम यहाँ पर चलेंगे अगले प्रश्न पे। ये चौथा प्रश्न है कि बिजनेस मैगजीन फॉर्ब्स द्वारा हालिया जारी दुनिया की हंड्रेड सबसे शक्तिशाली महिलाओं की सूची में कौन भारतीय महिला शामिल है। काफी इंपॉर्टेंट है, इस तरह के प्रश्न बनेंगे, ध्यान दीजिएगा। इसका राइट आंसर की हम बात करें तो इसका राइट आंसर होगा निर्मला सीतारमन। अच्छा देखिए, फॉर्ब्स द्वारा जो रिपोर्ट या फिर जो अभी हाल ही में सूची जारी की गई है हंड्रेड सबसे शक्तिशाली महिलाओं की, इसमें भारत की चार महिला शामिल है। पहले स्थान पर है निर्मला सीतारमन और इसके बाद तीन भारतीय महिला और भी है, वो सारी चीजें यहाँ पर हम लोग देख लेते हैं। जैसे कि यहाँ पर फॉर्ब्स मैगजीन की बात करें तो बिजनेस मैगजीन फॉर्ब्स हाल ही में दुनिया की हंड्रेड सबसे शक्तिशाली महिलाओं की सूची जारी की है और इस सूची में भारत की चार महिलाएं भी शामिल हैं। अब यहाँ पर ये भारत की चार महिलाओं की जो बात हो रही है, इसमें वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन जो कि भारत के दृष्टिकोण से देखें तो पहले स्थान पर, हालांकि ओवरऑल अगर हम इस सूची की बात करें तो बत्तीसवां स्थान उन्हें मिला है। एचसीएल कॉरपोरेशन की चेयरपर्सन रोशनी नादर मल्होत्रा जो कि साठवें स्थान पर, स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया के चेयरपर्सन सोमा मंडल सत्तरवें स्थान पर, बायोकॉन की चेयरपर्सन किरण मजुमदार सौ छिहत्तरवें स्थान पर शामिल है। ये यहां से ध्यान रखिए। हालांकि भारत के संदर्भ में बात करें तो पहले स्थान पर निर्मला सीतारमन, क्रमशः उसके बाद रोशनी नादर मल्होत्रा, सोमा मंडल और किरण मजुमदार शॉ क्रमशः पहले, दूसरे, तीसरे और चौथे स्थान पर है। ये यहाँ पर समझना आपको। अब आगे हम बात करें तो निर्मला सीतारमन इस बार हंड्रेड सबसे शक्तिशाली महिलाओं की सूची में बत्तीसवां स्थान पर है और आपको ये ध्यान रखना लगातार पांचवी बार है जब निर्मला सीतारमन ने इस सूची में जगह बनाई है। पिछले साल 2022 में जो रिपोर्ट आया था उसमें छत्तीसवें स्थान पर थी, हालांकि इस वर्ष 2023 के रिपोर्ट में ये बत्तीसवें स्थान पर है। चार स्थान का इसमें कह सकते हैं इजाफा हुआ है। अब यहाँ पर इसके बारे में और भी जानकारी दे दूं, जो रिपोर्ट अभी आई है सबसे शक्तिशाली महिलाओं की, तो इसमें शीर्ष चार स्थान पर कौन-कौन है वो हम लोग यहाँ पर देख लेते हैं। तो पहले स्थान पर पूरी दुनिया में जो शक्तिशाली महिलाओं की सूची में पहले स्थान पर है यो, ये है यूरोपीय आयोग की प्रमुख उर्सुला वान डेर लेयन।
दूसरे स्थान पर है यूरोपीय सेंट्रल बैंक की प्रमुख क्रिस्टीन लेगार्ड, तीसरे स्थान पर है अमेरिकी उपराष्ट्रपति कमला हैरिस जो कि भारतीय मूल की है, और चौथे स्थान पर है इटली की प्रधानमंत्री जॉर्जिया मेलोनी। ये यहाँ से ध्यान रखें, ठीक है। अच्छा, जॉर्जिया मेलोनी के बारे में आपको मैं बता दूं, कुछ चीजें हमने आपको बतलाया भी था। ये इटली के प्रधानमंत्री हैं और रिसेंटली जो अभी हाल ही में जी ट्वेंटी का अठारहवां शिखर सम्मेलन भारत मंडपम नई दिल्ली प्रगति मैदान में आयोजित हुआ था, यहाँ पर भी ये आए थे, जिसके बाद से इंटरनेट आदि पर खास करके इंस्टाग्राम पर नरेंद्र मोदी के साथ इनका बहुत ज़्यादा मीम वायरल हुआ था। आप सभी तस्वीरों में इन्हें इंस्टाग्राम आदि पर देखे होंगे तो आपको याद आ रहा होगा। चलिए अब यहाँ पर हम आगे चलते हैं अगले प्रश्न पे। पांचवा प्रश्न है कि हाल ही में किस राज्य सरकार ने पंजोखरा गांव का नाम बदलकर पंजोखरा साहिब कर दिया है? देखिए इसका जो राइट आंसर है ये तो है विकल्प नंबर है यहाँ पर बी, यानी कि हरियाणा। आपको बता दूं कि हरियाणा गांव के अंबाला छावनी विधानसभा क्षेत्र के ऐतिहासिक गांव पंजोखरा का नाम अब पंजोखरा साहिब कर दिया गया है। दरअसल केंद्र सरकार से इस संबंध में गांव का नाम पंजोखरा साहिब करने की अनुमति मिलने के बाद हरियाणा सरकार ने भी इसकी अधिसूचना जारी कर दी है। ये यहाँ से ध्यान रखें। वर्तमान में जो हरियाणा के गृह मंत्री है अनिल विज, तो इन्होंने पंजोखरा गांव के धार्मिक महत्व को देखते हुए गांव का नाम पंजोखरा साहिब करने की हरियाणा सरकार से सिफारिश की थी। तो कहीं ना कहीं इस कार्य में, इस पहल में इनका एक बहुत बड़ा योगदान है, जो कि वर्तमान में यहाँ पर हरियाणा के वित्त मंत्री, गृह मंत्री है। ये यहाँ से ध्यान रखें। अब यहाँ पर हमारा अगला पॉइंट है हरियाणा के जो मुख्यमंत्री हैं मौजूदा समय में ये है मनोहर लाल खट्टर। और अगर हम बात करें राज्यपाल की तो सत्यदेव नारायण आर्य हरियाणा के राज्यपाल है, यानी कि गवर्नर है। हालांकि यहाँ पर देखिए बात हो रही है बदले हुए गांव के नाम की, लेकिन महाराष्ट्र के बारे में एक जानकारी हमने आपको कुछ समय पहले दिया था कि भारत में औरंगाबाद नाम का दो स्थान है, एक तो बिहार में है और दूसरा महाराष्ट्र में। अच्छा, महाराष्ट्र में जो औरंगाबाद नाम का स्थान है इसका अभी हाल ही में नया नाम दिया गया है संभाजी नगर। तो ये भी जानकारी यहाँ पर आप लोग ध्यान रखेंगे। लेकिन उससे भी इंपॉर्टेंट है बदले हुए स्टेशन का नाम, ये काफी इंपॉर्टेंट है, कई बार यहाँ से प्रश्न बन सकते हैं आपके एग्जाम में, ये काफी इंपॉर्टेंट है। तो बदले हुए रेलवे स्टेशन के नाम को हम लोग राज्य वाइज यहाँ पर देखते हैं। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं कर्नाटक की। तो कर्नाटक में दो रेलवे स्टेशन का नाम रिसेंटली बदला गया है। एक तो बेंगलुरु सिटी रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर क्रांतिवीर संगोली रायन्ना रेलवे स्टेशन किया गया, दूसरा गुलबर्गा रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर गुलबर्गी रेलवे स्टेशन किया गया। बात करें हम यहाँ पर महाराष्ट्र की, तो ओशीवारा रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर राम मंदिर रेलवे स्टेशन किया गया। एलिफिस्टन रोड रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर प्रभा देवी रेलवे स्टेशन किया गया। इतवारी रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर नेताजी सुभाष चंद्र बोस इतवारी स्टेशन किया गया। बात करें जम्मू कश्मीर की, जम्मू कश्मीर वाला आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट है। उधमपुर रेलवे स्टेशन का नाम यहाँ पर बदल कर किया गया शहीद कैप्टन तुषार महाजन रेलवे स्टेशन। जबकि मध्य प्रदेश की बात करें तो हबीबगंज रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर रानी कमलापति रेलवे स्टेशन किया गया। ये भी बहुत ज्यादा खबरों में था, ये भी आपको ध्यान रखना है। हालांकि सबसे अधिक जो रेलवे स्टेशन का नाम बदला गया है वो राज्य है उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश में जो नाम बदले गए हैं उनमें फैजाबाद रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर अयोध्या कैंट, मुगलसराय जंक्शन का नाम बदलकर दीनदयाल उपाध्याय जंक्शन, इलाहाबाद जंक्शन का नाम बदलकर Prayagraj junction, Manduadih railway station का नाम बदलकर Banaras railway station, Pratapgarh railway station का नाम बदलकर मां बेल्हा देवी धाम प्रतापगढ़ जंक्शन, अंतु स्टेशन का नाम बदलकर मां चंद्रिका देवी धाम अंतु, विश्वनाथगंज रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर शनिदेव महाराज विश्वनाथगंज रेलवे स्टेशन किया गया है। तो रिसेंटली जो भी रेलवे स्टेशन के नाम बदले गए हैं ये इंपॉर्टेंट है, इसमें से कोई भी आपको एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, तो ये आप यहाँ पर ध्यान रखेंगे। चलिए अब आ चुके हैं छठे प्रश्न पे। ये प्रश्न निम्नलिखित में से कहाँ हाल ही में या फिर किन्हें हाल ही में sports business leader of the year 2023 से सम्मानित किया गया है? तो इसका राइट आंसर होगा विकल्प नंबर सी यानी कि जय शाह। जय शाह इस प्रश्न का राइट आंसर होगा जो इस समय यानी कि वर्तमान में बीसीसीआई के सचिव है। तो यहाँ पर इसके बारे में जानकारी दिया गया है कि हाल ही में भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड यानी कि बीसीसीआई के सचिव जो है मौजूदा सचिव जय शाह को sports business leader of the year 2023 से सम्मानित किया गया है। अच्छा, यहाँ पर जो बीसीसीआई की बात हुई तो बीसीसीआई को हिंदी में कहा जाता है भारतीय क्रिकेट नियंत्रण बोर्ड। तो ये भारत में क्रिकेट के लिए एक राष्ट्रीय शासकीय निकाय है। आपको बता दूं कि इसकी जो स्थापना हुई थी दिसंबर 1928 में इसकी स्थापना हुई थी या फिर इसे गठन किया गया था। और वर्तमान में जो बीसीसीआई के जो सचिव हैं ये है जय शाह, लेकिन वहीं पे हम अध्यक्ष की बात करें तो रोजर बिन्नी अध्यक्ष हैं और इसकी उपाध्यक्ष है राजीव शुक्ला। तो ये चीजें यहाँ से ध्यान रखें। अच्छा, इन सब के अतिरिक्त रिसेंटली जो प्रमुख सम्मान दिए गए हैं यहाँ से भी आपके बीपीएससी ट्री एग्जाम में जो इसका फेज वन आयोजित हुआ था वहां पे प्रश्न बना था, वो जानकारी यहाँ पर आपको दे दूं। प्रथम लता दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार 2022 में नरेंद्र मोदी को दिया गया था। टेम्पल्टन पुरस्कार 2023 को एडना अदन इस्माइल जो कि सोमाली के इन्हें दिया गया। पेन पिंटर पुरस्कार 2023 से इंग्लैंड के माइकल रोसेन को सम्मानित किया गया। अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार 2023 जो दिया गया ये जॉर्जी गोस्पोडिनोव को दिया गया जो कि बुल्गारिया के हैं। उनकी रचना टाइम शेल्टर के लिए उन्हें यह अंतर्राष्ट्रीय बुकर सम्मान दिया गया है। और यही आपके एग्जाम में बीपीएससी ट्री एग्जाम जो आयोजित हुआ था, बीपीएससी शिक्षक वाला फेज वन, वहां पर प्रश्न बना था। इसके अतिरिक्त जर्मन बुक ट्रेड 2023 का शांति पुरस्कार सलमान रुश्दी को दिया गया। गवर्नर ऑफ द ईयर 2023 का पुरस्कार शक्तिकांत दास को दिया गया। शक्तिकांत दास आरबीआई के 25वें गवर्नर हैं और यह सम्मान पाने वाले आरबीआई के दूसरे गवर्नर हैं। पहले गवर्नर रघु, रघुराम राजन है जिन्हें गवर्नर ऑफ द ईयर चुना गया था सेंट्रल बैंकिंग अवार्ड के अंतर्गत। अच्छा, सेंट्रल बैंकिंग अवार्ड के अंतर्गत central bank of the year जो चुना गया है वो यूक्रेन के नेशनल बैंक को ये अवार्ड से सम्मानित किया गया है। अगला हमारा है पंद्रहवां एनी अवार्ड अभी हाल ही में थल्लपिल प्रदीप को दिया गया। ब्रिटिश अकादमी पुस्तक पुरस्कार से अभी हाल ही में 2023 का नंदनी दास को सम्मानित किया गया। ये काफी इंपॉर्टेंट है, स्क्रीनशॉट आप लोग ले लीजिएगा, निश्चित तौर पर यहां से आपके एग्जाम में प्रश्न बनेंगे।
चलिए अगला सातवां प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन हाल ही में मंगल ग्रह पर रोवर संचालित करने वाली पहली भारतीय महिला बनी है और इस प्रकार से एक इतिहास दर्ज हुआ है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा अक्षता कृष्णमूर्ति। विकल्प नंबर डी इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। आपको बता दूँ कि डॉक्टर अक्षता मूर्ति नासा के जेट प्रोपल्सन लेबोरेटरी अर्थात जेपीएल की वर्तमान में सिस्टम इंजीनियर और वैज्ञानिक है। हालाँकि अगर हम इसकी बात करें तो वर्तमान समय में मंगल के रोवर सहित कई अंतरिक्ष मिशनों पर यह काम कर रही है इसरो में। आपको बता दूँ इसके बारे में कुछ और पॉइंट, तो हाल ही में मंगल ग्रह पर रोवर संचालित करने वाली पहली भारतीय महिला नागरिक बनी है और इस प्रकार से ये खबरों का विषय है और यह उपलब्धि हासिल करने वाली ये पहली भारतीय महिला है, ये आप यहाँ पर ध्यान रखिएगा। अच्छा, रिसेंटली आपके बीपीएससी ट्री एग्जाम में जो फेज वन था वहां पर आर्टेमिस कार्यक्रम से संबंधित एक प्रश्न पूछा गया था, ये हम लोग देखेंगे आगे। लेकिन यहाँ पर हम इसरो की बात कर रहे हैं तो मिशन मंगल के बारे में चीजों को देख लेते हैं। हालांकि चंद्रयान के बारे में हमने कई बार आपको जानकारी दिया है, रिसेंटली पिछले वीडियो में हमने आपको बतलाया था। लेकिन मंगलयान की बात करें तो मंगलयान को पांच नवंबर 2023 को श्रीहरिकोटा, जो कि आंध्र प्रदेश में श्रीहरिकोटा है, यहीं से इसे लॉन्च किया गया था। कब? तो पांच नवंबर 2013 को। ये डेट यहां से आपको ध्यान रखना है। और 2024 में मंगलयान टू लॉन्च करने की योजना है इसरो की, तो ये भी आप नोट करेंगे। अच्छा, यहाँ पर हम बात करेंगे अब आर्टेमिस कार्यक्रम के बारे में। तो आर्टेमिस कार्यक्रम के बारे में चीजें यहाँ पर हमने विस्तार पूर्वक आपके समक्ष रखा है। सबसे पहले बात करेंगे आर्टेमिस कार्यक्रम जो ये संबंधित है, किससे संबंधित है, तो ये नासा से संबंधित है। यह कार्यक्रम अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी नासा द्वारा निर्देशित एक अंतरिक्ष कार्यक्रम है, जिसका उद्देश्य चंद्रमा का नए और बेहतर तरीके से अध्ययन करना है और मंगल ग्रह पर मानव मिशन की तैयारी के लिए नई तकनीक का उपयोग करना है। यही उद्देश्य से संबंधित आपके एग्जाम में प्रश्न बने थे बीपीएससी फेज वन जो शिक्षक भर्ती एग्जाम था वहां पर, ठीक है, ये ध्यान रखिए। अच्छा, भारत के संदर्भ में ये आर्टेमिस कार्यक्रम काफी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि हाल ही में 21 जून 2023 को वाशिंगटन, जो संयुक्त राज्य अमेरिका में एक स्थान है, तो यहीं पर आयोजित एक समारोह के दौरान भारत आर्टेमिस कार्यक्रम या फिर आर्टेमिस समझौते पर हस्ताक्षर करने वाला 27वां देश बना है। तो इस लिहाज से ये पॉइंट इंपॉर्टेंट था। देखिए यहाँ पर आपको एक चीज समझना है, हमने कई बार आपको बोला है, जो चीजें खबरों में रहती है, बीपीएससी का आदत है उससे मिलता जुलता फैक्ट आपसे पूछा जाए। देखिए यहाँ पर हम बात करें, ये खबरों में था, 27वां देश बना भारत 21 जून 2023 को, और आपसे इसका उद्देश्य के बारे में पूछा गया आर्टेमिस कार्यक्रम के, ठीक है। तो मिलता जुलता फैक्ट एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो ये ध्यान रखिएगा, सिर्फ प्रश्न और आंसर पे आपको फोकस नहीं करना है। अगर आपको सफलता चाहिए तो उसे विस्तृत तौर पर पढ़ना है। जो पॉसिबिलिटी है, जो संभावनाएं हैं एग्जाम में पूछे जाने की प्रश्न की, वो तमाम चीजों को आपको पढ़ना है। अच्छा, बहुत सारे लोग ये बोलते हैं कि सर वीडियो लंबा होता है, हमें बहुत ज़्यादा व्यूज नहीं चाहिए। अगर आप 1000 विद्यार्थी भी इस वीडियो को अच्छी तरीके से देखते हैं, अगर आप लोगों को सफलता यहाँ से मिलती है तो हमारे लिए वह भी एक उपलब्धि है। हजारों की संख्या में व्यूज लाके मैं क्या करूँगा, ठीक है, ये भी एक बात है। अगर आपको हेल्प हो ही नहीं रही है, आप लोग अच्छे से पढ़ ही नहीं रहे, अगर हजार विद्यार्थी भी यहाँ पर अच्छे तरीके से डेली बेसिस पर पढ़ के अपनी तैयारी को बेहतर करते हैं उनका सिलेक्शन होता है तो वो भी एक दिन हमारा नाम लेंगे, नहीं भाई मैंने BPSC Maker के माध्यम से पढ़ा, हमारा सिलेक्शन हुआ, तो वो हमारे लिए कहीं ना कहीं एक गर्व की बात है। तो ये ध्यान रखिए, बीपीएससी एग्जाम की प्रिपरेशन में अगर आप लगे हैं तो सोच को थोड़ा सा बढ़ाइए, इसे विस्तृत तरीके से पढ़िए, तभी जाके आपका सिलेक्शन होगा, ठीक है। रेलवे एग्जाम, एसएससी एग्जाम और इसमें बहुत फर्क होता है। ये बिहार का सबसे बड़ा एग्जाम है। आप एक अधिकारी बनने जा रहे हैं तो उतनी समझ आपको होनी चाहिए कि आप जो एग्जाम की प्रिपरेशन में लगे हैं वो बहुत बड़ा एग्जाम है, सबसे टफेस्ट एग्जाम है बिहार का, तो इसे आप बेहतर तरीके से पढ़ेंगे। एक बात यहाँ पर यह भी आपको बता दूं, अगर आप सिर्फ प्री एग्जाम को क्वालिफाई करने के दृष्टिकोण से पढ़ रहे हैं तो वो एक अलग बात है, लेकिन आप जब विस्तार से पढ़ेंगे तो जब आप मेंस की प्रिपरेशन में लगेंगे तो बहुत सारी चीज़ें ऐसी होंगी। सिर्फ यहाँ पर मैं current affairs की ही बात नहीं कर रहा हूँ, बल्कि और सब्जेक्ट की भी बात कर रहा हूँ, तो वहाँ पर चीज़ें आपको आसान लगेगी क्योंकि चीज़ें आपने अच्छी तरीके से पढ़ा है। तो ये चीज़ आप अपने अंदर अच्छी तरीके से समझिएगा। फिलहाल यहाँ पर हम आ चुके हैं आठवें प्रश्न पे। ये प्रश्न निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय शहर लगातार तीसरी वर्ष हाल ही में सबसे सुरक्षित शहर के रूप में उभरा है? देखिए इसका राइट आंसर जो है यह है विकल्प नंबर ए यानी कि कोलकाता। पिछले वर्ष भी हमने आपको इसके बारे में जानकारी दिया था, आपको याद होगा। अब यहाँ पर आपको बता दूं कि राष्ट्रीय अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो यानी कि एनसीआरबी द्वारा हाल ही में जारी एक वार्षिक रिपोर्ट के मुताबिक कोलकाता जो शहर है लगातार तीसरे वर्ष 2022 में सबसे सुरक्षित शहर के रूप में उभरा है, जहां पर प्रति लाख प्रति लाख आबादी पर स्थानीय थानों में सबसे कम संज्ञेय अपराध के मामले दर्ज किए गए। इसी आधार को ध्यान रखते हुए एनसीआरबी ने यह रिपोर्ट जारी किया गया कि सबसे सुरक्षित शहर है भारत का कोलकाता। अब यहाँ पर आगे कुछ और पॉइंट है कि आंकड़ों के मुताबिक कोलकाता बीते पांच वर्षों में चार बार 2018, 2020, 2021 और 2022 और इसी आधार पर 2020, 21 और 22 रिसेंटली जो डेटा आया वो 2022 का है। तो इस लिहाज से देखें 2020, 21 और 22 में आपको ध्यान रखना ये कि कोलकाता सबसे सुरक्षित शहर के रूप में बरकरार है, अर्थात यहाँ पर सबसे कम अपराध हुए हैं। अच्छा, यहाँ पर आपको बता दूं कि अपराध के मामले में जो सबसे खराब स्थिति है वो दिल्ली शहर की है। यहाँ पर अपराध की जो संख्या है प्रति लाख व्यक्ति पर उन्नीस सौ बावन दशमलव पाँच है, यानी कि प्रति एक लाख आबादी पर लगभग 2000 मतलब यहाँ पर अपराध हुए हैं। ये भी आप यहाँ पर आंकड़े ध्यान रखेंगे, उन्नीस सौ बावन दशमलव पाँच लोगों पर ये प्रति एक लाख की आबादी पर यहाँ पर अपराध दर्ज किए गए हैं। उसके बाद दिल्ली के बाद अगर हम बात करें अपराध के मामले में जो सबसे खराब स्थिति है, केरल का एक कोची शहर है, ये दूसरे स्थान पर इस मामले में आता है। कुछ पॉइंट और भी है कोलकाता से संबंधित, ये जानकर आपको आश्चर्य होगा इस वाले पॉइंट को खास करके कि रिपोर्ट के अनुसार कोलकाता एक ऐसा शहर रहा जहां पर दुष्कर्म के प्रयास का कोई भी मामला दर्ज नहीं हुआ। हालांकि राजस्थान इस मामले में यानी कि दुष्कर्म में सबसे पहले स्थान पर रहा, जबकि हत्या के मामले में उत्तर प्रदेश इसमें आगे रहा है। बात यहाँ पर कोलकाता की हो रही है तो रिपोर्ट में इस बात का खुलासा किया गया है, कोलकाता भारत का एकमात्र ऐसा शहर रहा, बड़े शहरों की यहाँ पर बात हो रही है, जहां पर दुष्कर्म के एक भी या फिर दुष्कर्म के प्रयास का एक भी मामला दर्ज नहीं हुआ है। इस रिपोर्ट में इस चीज का खुलासा हुआ, ध्यान रखिएगा।
अगला नवा प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन हाल ही में तेलंगाना के नए मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ग्रहण किए? तो राइट आंसर होगा रेवंत रेड्डी, यानी कि विकल्प नंबर सी यहाँ पर इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। आपको बता दूं कि हाल ही में मध्य प्रदेश, राजस्थान, छत्तीसगढ़, तेलंगाना और साथ में मिजोरम में भी विधानसभा चुनाव हुए थे। लेकिन यहाँ पर आपको ध्यान रखना है, इन चार राज्यों की बात करें तो मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और राजस्थान में, इन तीनों राज्यों में बीजेपी ने जीत हासिल की और वहीं पर तेलंगाना में कांग्रेस को जीत मिली, यानी कि कांग्रेस को बहुमत प्राप्त हुई। ये आप ध्यान रखेंगे। अब यहाँ पर आपको बता दूं कि तेलंगाना की जो हम बात कर रहे हैं, तेलंगाना में बीजेपी को मात्र आठ सीटें मिली, जबकि वहीं पर तेलंगाना में कांग्रेस को चौंसठ सीटें मिली है। तो अभी हाल ही में सात दिसंबर 2023 को रेवंत रेड्डी तेलंगाना के तीसरे मुख्यमंत्री बने हैं। और आपको बता दूं कि मल्लू भट्टी जो कि राज्य यानी कि तेलंगाना के उप मुख्यमंत्री के रूप में शपथ लिए हैं। अच्छा, यहाँ पर तेलंगाना की जो बात हुई है, तेलंगाना के जो पहले मुख्यमंत्री थे वो कौन थे? तो के चंद्रशेखर राव तेलंगाना के पहले मुख्यमंत्री बने थे। तेलंगाना की यहाँ पर बात हुई है तो एक जानकारी आपको दे दूं, बोरुपल्ली सिद्धिपेट जो कि तेलंगाना में एक स्थान है, यहाँ पर एक थ्री डी प्रिंटेड मंदिर बनाया गया है जो कि बहुत ज्यादा खबरों का विषय है। ये खबरों का विषय इसलिए है क्योंकि इसे दुनिया का पहला थ्री डी प्रिंटेड मंदिर कहा जा रहा है। ये काफी इंपॉर्टेंट है, ये आपको ध्यान रखना। रिसेंटली 24 नवंबर 2023 को इसका उद्घाटन किया गया है, तो जिस वजह से ये खबरों का विषय है। अच्छा, अभी हाल ही में आपको बता दूं कि 2 जून 2023 को तेलंगाना का स्थापना दिवस मनाया गया है। 2 जून 2014 को आंध्र प्रदेश से अलग होकर तेलंगाना भारत के उनतीसवें राज्य के रूप में अस्तित्व में आता। हालांकि वर्तमान समय में भारत में 28 राज्य और 8 केंद्र शासित प्रदेश है। इसके पीछे कुछ स्टोरी है, वो हमने आपको बताया है, तो ये भी ध्यान रखें। 2 जून 2014 को आंध्र प्रदेश से अलग होकर तेलंगाना भारत के उनतीसवें राज्य के रूप में अस्तित्व में आया था और इसके पहले मुख्यमंत्री बने थे के चंद्रशेखर राव। दसवां प्रश्न है, किस देश को हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय समुद्री संगठन द्वारा दो सत्र के लिए पुनः निर्वाचित किया गया है? तो इसका राइट आंसर होगा विकल्प नंबर ए, यानी कि भारत को इसके दो सत्र की मेजबानी के लिए निर्वाचित किया गया। उसी चीज की जानकारी यहाँ पर दी गई है कि जो अंतर्राष्ट्रीय समुद्री संगठन का तैंतीसवां सभा था, ये 27 नवंबर से 6 दिसंबर 2023 के बीच लंदन स्थित आईएमओ मुख्यालय में आयोजित किया गया। और आपको बता दूं कि एक चुनाव के माध्यम से भारत को अंतर्राष्ट्रीय समुद्री संगठन परिषद के 2024 और 25 द्विवार्षिक सत्र के लिए पुनः से चुना गया है। तो विकल्प नंबर ए यहाँ पर इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। अच्छा, current affairs के हमारे जितने भी मटेरियल हैं, सिर्फ और सिर्फ अगर आप current affairs का ही मटेरियल चाहते हैं तो BPSC Maker App पर आप इस कोर्स को परचेज करेंगे। यहाँ से आपको current affairs का तमाम मटेरियल आपको डेली बेसिस पर मिलता रहेगा। अगला ग्यारह प्रश्न है कि भारतीय मूल की किस लेखिका को हाल ही में सिंगापुर के सबसे प्रतिष्ठित कला सम्मान कल्चरल मेडलियन से सम्मानित किया गया है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा विकल्प नंबर ए, यानी कि मीरा चंद। आपको बता दूं कि हाल ही में 6 दिसंबर 2023 को भारतीय मूल की इक्यासी वर्षीय लेखिका मीरा चंद को सिंगापुर के सबसे प्रतिष्ठित कला सम्मान कल्चरल मेडलियन से सम्मानित किया गया है। तो ये ध्यान रखिए, विकल्प नंबर ए इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। हालांकि यह सम्मान तीन लोगों को दिया गया, जिनमें सिंगापुर के दो मूल नागरिक भी इसमें शामिल हैं। तो भारतीय मूल के इसमें मीरा चंद भी शामिल थे।
अब यहाँ पर आगे कुछ और सम्मान के बारे में जानकारी दी गई है कि हाल ही में प्रसिद्ध लेखक टी पद्मनाभन को केरल ज्योति पुरस्कार से सम्मानित किया गया। इसके अतिरिक्त हाल ही में उत्कृष्ट वैज्ञानिक योगदान के लिए डॉक्टर हेमचंद्रन रवि कुमार को करमवीर चक्र पदक और रेक्स करमवीर ग्लोबल फेलोशिप से सम्मानित किया गया। एक और जानकारी है कि हाल ही में लेखक अक्षय मुकुल को Kamala Devi Chattopadhyay N I F book prize 2023 से सम्मानित किया गया। ये सम्मान इंपॉर्टेंट ध्यान रखेंगे, अपनी कॉपी में हो सके तो इसे जरूर नोट कीजिएगा। बारहवां प्रश्न है, किस देश ने हाल ही में दुनिया के सबसे बड़े प्रायोगिक परमाणु fusion reactor J T sixty S A का अभी हाल ही में अनावरण किया है? ये अनावरण अभी हाल ही में जापान के द्वारा किया गया। तो विकल्प नंबर ए यहाँ पर इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। सबसे बड़ा प्रायोगिक परमाणु fusion reactor J T sixty S A का अनावरण अभी हाल ही में जापान द्वारा किया गया है। तो विकल्प नंबर ए यहाँ पर इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। अच्छा, यहाँ पर अब हम चलते हैं आज के इस वीडियो के प्रश्न की ओर, लेकिन ये ध्यान रखेंगे 70वीं BPSC EXAM के लिए टेस्ट सीरीज लॉन्च होने वाली है, जिसमें 130 टेस्ट आपको दिए जाएंगे, उससे अधिक ही होगा। इसमें फुल लेंथ टेस्ट है 40, यानी कि जो इसका जो फुल लेंथ टेस्ट होगा उसकी संख्या 40 होगा, और इसके अतिरिक्त 90 से अधिक सेक्शनल टेस्ट यहाँ पर आपको विभिन्न सब्जेक्ट के मिलने वाले हैं। तो बहुत सारे लोग ऑलरेडी इसे ज्वाइन कर चुके हैं, आप भी ज्वाइन कर सकते हैं। इसमें एक ऑफर है, इसका लाभ लेने के लिए आपको BPSC Maker App पर यह प्रोमो कोड इस्तेमाल करना BPSC70, जिसके बाद यहाँ पर आपको एडिशनल डिस्काउंट मिलेगा और साथ साथ जो नए छात्र होंगे उसको अतिरिक्त डिस्काउंट मिलेगा एक सौ रुपये का। तो आप लोग चाहे तो इस कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं। इसी कोर्स में आपका सिलेबस आधारित नोट्स, Bihar GK current affairs का तमाम मटेरियल जो भी आता है और प्रीवियस ईयर पेपर आदि इसमें इंक्लूडेड है। आपको इसके लिए पेमेंट नहीं करना, बाकी इसी में आपको सारा चीज मिल जाएगा। अब यहाँ पर आज के इस वीडियो का प्रश्न है, हाल ही में जारी राष्ट्रीय अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो यानी कि एनसीआरबी की एक रिपोर्ट के अनुसार दहेज के लिए महिलाओं की हत्या के मामले में बिहार का कौन सा स्थान है? आप लोग कमेंट बॉक्स में जाइए, हमें बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। तमाम जानकारी हमने आपको पिछले वीडियो में विस्तार पूर्वक दिया है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।